नमस्कार दोस्तों, सारा विपक्ष इस समय नरेंद्र मोदी के खिलाफ है। सभी के अपने अपने हित हैं, स्वार्थ हैं। किसी के राज्य का मसला है, किसी के लिए अपने भविष्य का मसला है, किसी के लिए किसानों का मसला है, सबके लिए अलग-अलग मसले हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी सबके निशाने पर हैं। राहुल गांधी तो कोई मौका नहीं छोड़ते कि नरेंद्र मोदी को पिनअप किया जाए और लगातार उनको वो पोक करते रहते हैं, ऐसी ऐसी बातें करते रहते हैं कि जिससे नरेंद्र मोदी पर लगातार वो अटैक कर सके। उन्होंने कई मुद्दों पर नरेंद्र मोदी को घेरा है और नरेंद्र मोदी ने जब कश्मीर को लेके अभी एक कार्यक्रम में संबोधन किया तो नरेंद्र मोदी ने राहुल गांधी का नाम न लिए बगैर ये कहा कि दिल्ली में बैठे हुए जो लोग हैं, जो नेता हैं, वो मुझ पर इशारा, मुझ पर उंगली उठाते हैं कि मैं लोकतंत्र की हत्या कर रहा हूँ, चुनाव नहीं होने देता, ये सब बातें करते हैं, जबकि वो खुद अपने उनके शासित जो राज्य हैं उनमें खुद को देखें कि वो कितना इनका पालन कर पा रहे हैं। उनका जाहिर सी बात है राहुल गांधी की तरफ इशारा था। राहुल गांधी इस समय ना चाहते हुए भी सुर्खियों में बने हुए हैं। इसके कई रीजन हैं। राहुल गांधी को फिर से अध्यक्ष बनाया जाना है। sonia gandhi चाहती हैं कि जल्द से जल्द उन्हें अध्यक्ष बना दिया जाए, भले ही party के अंदर संगठनात्मक चुनावों की प्रक्रिया पूरी हो या ना हो। इसके अलावा वो ये भी चाहती हैं कि अगर राहुल गांधी party के अध्यक्ष बने तो यूपीए के चेयरपर्सन भी बने, यानी कि यूपीए के अध्यक्ष भी वही बने। दूसरी ओर ना तो कांग्रेस party में लोग ये चाहते हैं कि राहुल गांधी फिर से अध्यक्ष बने और ना ही यूपीए के जो एलाइज हैं वो चाहते हैं कि राहुल गांधी जैसे इनसेंसिटिव, इमैच्योर व्यक्ति के हाथ में यूपीए की कमान आए। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि यूपीए में शरद पवार को अध्यक्ष बनाए जाने की मुहिम पहले से ही चल पड़ी है और शिवसेना इसे बैकअप कर रही है और शिवसेना का मानना है कि इसके लिए उसे ममता बनर्जी और दूसरे दलों का भी समर्थन मिलेगा। बहरहाल राहुल गांधी को लेकर इतना सारा कुछ हाइप है और उन पर सबकी नज़रें लगी हुई हैं। दिल्ली में किसान आंदोलन कर रहे हैं, दिल्ली को घेर कर बैठे हुए हैं, मोदी सरकार परेशानी में है और ये बढ़िया मौका है कि इस समय मोदी सरकार को निशाने पर रखा जाए। लेकिन इस समय राहुल गांधी निकल गए हैं विदेश यात्रा पर।
रविवार की शाम को, 27 दिसंबर की शाम को रणदीप सुरजेवाला ने एक ट्वीट करके जानकारी दी कि राहुल गांधी एक संक्षिप्त विदेश यात्रा पर, व्यक्तिगत विदेश यात्रा पर रवाना हुए हैं और वे कुछ दिन दिल्ली से बाहर रहेंगे, यानी कि देश से बाहर रहेंगे। अक्सर जाते हैं राहुल गांधी विदेश। उनकी विदेश यात्राओं को लेकर अक्सर सवाल उठते हैं कि वो कहाँ जा रहे हैं, ये कोई नहीं जानता। और ये एक प्रोटोकॉल है कि आप कोई व्यक्ति अगर वीज़ा लेकर कहीं विदेश में जा रहा है तो आप उसकी जानकारी को डिस्क्लोज नहीं कर सकते कि वो कहाँ जा रहा है, जब तक कि उसके खिलाफ कोई क्रिमिनल केस ना हो या फिर उस वो कोई किसी मामले में वांटेड ना हो या फिर वो कोई क्राइम करके ना भागा हो, तो आप किसी की जानकारी को डिस्क्लोज नहीं कर सकते। ये एक प्रोटोकॉल है गोपनीयता का। और यही वजह है कि आज तक राहुल गांधी कहाँ गए विदेश में ये किसी को नहीं पता। कोई कहता है कि वो बैंकॉक गए हैं, कोई कहता है कि वो स्पेन जाते हैं, कोई कहता है कि वो अमेरिका जाते हैं, कोई कह रहा है कि वो इंग्लैंड में उनके दोस्त हैं वहाँ मिलने जाते हैं। और अब फ़िलहाल जानकारी ये आई है कि राहुल गांधी ने कतर एयरवेज की उड़ान पकड़ी है रविवार को, और वहाँ से वो इटाल इटली में मिलान जगह, मिलान शहर है बहुत फेमस इटली का, वहाँ के लिए रवाना हुए हैं। कहा जाता है कि सब जानते हैं कि राहुल गांधी के नाना नानी इटली में रहते हैं, उनकी माताजी sonia gandhi इटली की हैं और शायद क्रिसमस अभी गया है, उनके लिए गिफ्ट वगैरह उनके नाना नानी ने संभाल के रखे होंगे, शायद उन्हें लेने के लिए गए होंगे। भाई लाडले हैं और इकलौते हैं, गांधी परिवार का future हैं, तो उनका कुछ लाड़ प्यार नाना नानी ज़्यादा भी करते होंगे कि भाई आने वाले समय का इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है, ये नाराज़ ना हो जाए। मुझे तो ऐसा लगता है कि राहुल गांधी इटली नहीं कहीं और गए हैं, लेकिन मीडिया में जो जानकारी चल रही है वो यही है कि उन्होंने इटली की फ़्लाइट पकड़ी है। लेकिन यहाँ पर एक बात, सबसे बात जो मुझे खली है वो ये है कि किसान आंदोलन चल रहा है, देश में पॉलिटिकल डेवलपमेंट तेज़ी से चल रहे हैं, बहुत कुछ घटित हो रहा है। और इसके अलावा जिस दिन राहुल गांधी विदेश रवाना हुए यानी कि संडे को, उससे अगले दिन मंडे को ही उनकी कांग्रेस party का एक सौ छत्तीसवां स्थापना दिवस भी है। और उस दिन वहाँ पर एक परंपरा है कि झंडा फहराया जाता है, एक छोटा सा कार्यक्रम होता है, सभी कांग्रेसी उसमें इकट्ठा होते हैं। और इस बार ये बहुत महत्वपूर्ण है। कई कांग्रेसी नेताओं की अभी मौत हुई है, मोतीलाल वोरा नहीं रहे, अहमद पटेल नहीं रहे, कांग्रेस बड़े विकट दौर से इस समय गुजर रही है। और ऐसी हालत में राहुल गांधी को इटली जाना, मैं तो नहीं समझता कि वो इटली या कहीं भी गए हैं इस हालात में, तो उनका जाना इतना उचित था इस समय।
स्वास्थ्य कारणों से इंसान अगर इलाज कराने के लिए बाहर जाए, समझ में आता है। कई बार अपनी माता sonia gandhi के इलाज के लिए वो अमेरिका गए हैं, उस पर किसी ने कोई ऐतराज़ नहीं किया। और सब लोगों का मानना है कि राहुल गांधी का जो विदेश जाना है वो उनका पर्सनल मामला है, लेकिन वो एक देश, इस देश के सबसे बड़ी विरोधी party के अध्यक्ष हैं और उनके कंधों पर ये जिम्मेदारी है कि वो विपक्ष को फ्रंट से लीड करें। लेकिन यही एक बात है जो उन्हें इमेच्योर बताती है। और शरद पवार पहले भी कह चुके हैं कि राहुल गांधी में इमेच्योरिटी नहीं है। बराक ओबामा पहले कह चुके हैं कि उनमें पॉलिटिकल मैच्योरिटी नहीं है, कंसिस्टेंसी का अभाव है, ये बात कही थी शरद पवार ने। बहरहाल शरद पवार की अगर बात करूं तो यूपीए के जो चेयरपर्सन को लेकर नई कंट्रोवर्सी चली है, जिसमें शिवसेना ने कहा है कि शरद पवार को यूपीए का चेयरपर्सन बनाया जाए, तो इस बारे में कांग्रेस के अंदर से भी कुछ आवाज़ें आई हैं। सीनियर लीडर पी चिदम्बरम का बयान आया है, उन्होंने एक न्यूज एजेंसी को एक इंटरव्यू दिया है और उसमें उन्होंने शरद पवार को यूपीए का चेयरपर्सन बनाए जाने पर लेकर उंगली भी उठाई है। उन्होंने कहा है कि जो यूपीए चेयरपर्सन की पोस्ट है वो कोई प्रधानमंत्री का पद नहीं है कि इस पर किसे बैठाया जाए। यूपीए एक गठबंधन की कमान संभालने वाली party है कांग्रेस, और चूंकि यूपीए में सबसे बड़ी party कांग्रेस है, इसी वजह से उसका नेता इसका अध्यक्ष बनता है। तो उन्हें नहीं लगता, चिदम्बरम ने अपने इंटरव्यू में साफ कहा है कि मुझे नहीं लगता कि पवार खुद यूपीए का अध्यक्ष बनना चाहेंगे, क्योंकि इसका कोई सवाल ही नहीं उठता। जब भी गठबंधन के दलों की मीटिंग होती है तो स्वाभाविक तौर पर वही व्यक्ति अध्यक्षता करता है जो सबसे बड़ी party का नेता होता है। वैसे भी हमको प्रधानमंत्री को सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं, मेरे हिसाब से यूपीए chairman या चेयरपर्सन जैसी कोई चीज़ नहीं है। और चिदम्बरम ने आगे कहा कि यूपीए की बैठक जरूरी है, अगर हमारी party गठबंधन दलों की मीटिंग बुलाती है तो स्वाभाविक है कि हमारा ही नेता अध्यक्षता करेगा। ज़रूरत इस बात की है कि गठबंधन में शामिल सभी दल एक दूसरे का सहयोग करें, देश में इसे मजबूत बनाया जाए। दूसरी पार्टियां भी मीटिंग बुला सकती हैं, कांग्रेस इसमें शामिल होगी, लेकिन अगर कांग्रेस मीटिंग बुलाती है तो फिर उसका नेता ही इसकी अध्यक्षता करेगा। यूपीए में नौ या दस पार्टियां हैं, कांग्रेस इनमें सबसे बड़ी है। लोकसभा और राज्यसभा में हमारे पिचानवे से लेकर सौ के बीच सांसद हैं। तो ये चिदम्बरम ने टेक्निकली इस बात को जस्टिफाई करने की कोशिश की है कि यूपीए का चेयरपर्सन कांग्रेस का नेता ही क्यों है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये है, चिदम्बरम साहब ये भूल रहे हैं कि sonia gandhi अब ज़्यादा दिन अध्यक्ष नहीं रहने वाली हैं कांग्रेस की।
और उनका रिटायरमेंट तय है। हो सकता है कि अगली बार रायबरेली से चुनाव भी ना लड़ें, वहाँ से शायद प्रियंका गांधी चुनाव लड़े। तो ऐसी स्थिति में जब राहुल गांधी party के अध्यक्ष बन जाएंगे तो क्या राहुल गांधी जैसे शख्स को सारे जितने बड़े-बड़े नेता हैं वो अपना लीडर स्वीकार कर लेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल को खुद अपने आप से पूछना चाहिए पी चिदम्बरम को कि क्या ऐसा संभव है। बहरहाल खबर तो यही है कि कांग्रेस के भावी अध्यक्ष और यूपीए के भावी तथाकथित भावी अध्यक्ष राहुल गांधी विदेश चले गए हैं। क्यों चले गए हैं, कहाँ चले गए हैं, कोई नहीं जानता। कोई कह रहा है कि नाना नानी के पास इटली गए हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। बहरहाल देश में इस तरह के विकट हालात के बीच राहुल गांधी का विदेश चले जाना ये बात साबित करता है कि उनके बारे में बराक ओबामा ने जो बात कही थी वो बिल्कुल सही है। राहुल गांधी, कांग्रेस, इन सब पर हम बात करते रहेंगे। आप देखते रहिए harsh ki baat LIVE। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।